नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कक्षा 10 विषय हिंदी से बोर्ड परीक्षा हेतु महत्वपूर्ण gadyansh par adharit prashn लेकर आए हैं। दोस्तों, आपके बोर्ड परीक्षा में छह अंक का gadyansh par adharit prashn पूछा जाता है। इस वीडियो में गद्य खंड से जितने गद्यांश हैं जो मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं और परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं, उन्हीं को यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। तो चलिए देखते हैं, हम जानेंगे कि किस प्रकार आपको गद्यांश का उत्तर लिखना है। gadyansh par adharit तीन प्रश्न पूछा जाता है। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित होते हैं। इस तरह से यह प्रश्न छह अंक का आता है। तो पहला गद्यांश है आपके सामने, मित्र केवल उसे नहीं कहते जिसके गुणों की तो हम प्रशंसा करें, पर जिससे हम स्नेह न कर सकें, जिससे अपने छोटे-छोटे काम तो हम निकालते जाएं पर भीतर ही भीतर घृणा करते रहें। मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए जिस पर हम पूरा विश्वास कर सकें। मित्र भाई के समान होना चाहिए जिसे हम अपना प्रतिपात्र बना सकें। हम और हमारे मित्र के बीच सच्ची सहानुभूति होनी चाहिए, ऐसी सहानुभूति जिससे एक की हानि लाभ को दूसरा अपना हानि लाभ समझे। तो एक गद्यांश है दोस्तों, अब इस पर आधारित प्रश्न है। पहला प्रश्न, पाठ और लेखक का नाम लिखिए, नाम बताइए। तो दोस्तों आप ऐसे लिखेंगे उत्तर, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम मित्रता है, आपको पता है, और इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो इतना लिख देने पर आपको यहाँ से दो अंक मिल जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न पूछता है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो देखिए इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले हमको रेखांकित अंश पढ़ना है। जैसे देखिए रेखांकित अंश है, मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए जिस पर हम पूरा विश्वास कर सकें। मित्र भाई के समान होना चाहिए जिसे हम अपना प्रीतिपात्र बना सकें। तो इसी रेखांकित अंश को हम थोड़ा बदल कर अपने भाषा शैली में लिख देंगे तो यही रेखांकित अंश की व्याख्या हो जाएगी। जैसे देखिए हमने क्या लिखा है यहाँ कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए। अगर हम गलत मार्ग पर चलें तो हमें रोके और सही मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करे। मित्र ऐसा होना चाहिए जिस पर हम पूरा विश्वास कर सकें। सच्चे मित्र में भाई के समान प्रेम और सहानुभूति होनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ कुछ नहीं किया हमने, जो लिखा था इसी बात को बस थोड़ा चेंज करके यहाँ पर लिख दिया। यह रेखांकित अंश की व्याख्या हो गई।
आपको इसी तरह से लिखना है, आपको पूरा नंबर मिलेगा। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न, मित्र किसके समान होना चाहिए? तो मित्र, इसका उत्तर आपको गद्यांश में ही मिलेगा। तो देखिए है ना यहाँ पे, मित्र भाई के समान होना चाहिए जिसे हम अपना प्रतिपात्र बना सकें। तो थोड़ा चेंज करके हम लिख दिए हैं, मित्र भाई के समान होना चाहिए, मित्र के अंदर भाई के समान ही प्रेम, सहानुभूति और विश्वास होना चाहिए। तो दोस्तों अब दूसरा गद्यांश देखते हैं। कुसंग का ज्वर बहुत भयानक होता है। यह नीति और सद्वृत्ति का नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैर में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गर्त में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। तो पहला प्रश्न सेम है दोस्तों, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ व लेखक का नाम लिखिए। तो आपको पढ़ने से पता चल गया होगा कि इसका भी पाठ का नाम मित्रता है और लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। तो हम ऐसे सिंपल लिख देना है कि उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम मित्रता तथा लेखक का नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। अब कुसंग के ज्वर का कैसा प्रभाव पड़ता है, यहाँ प्रश्न पूछा जा रहा है। तो देखिए इसका उत्तर इसी में है। कुसंग का ज्वर बहुत भयानक होता है। यह नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करती, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। तो आप इसमें लिखेंगे, कुसंग के ज्वर का बड़ा भयानक प्रभाव पड़ता है। प्रश्न पूछा कि कुसंग के ज्वर का कैसा प्रभाव पड़ता है, तो कुसंग के ज्वर का बड़ा भयानक प्रभाव पड़ता है। कुसंग के ज्वर से व्यक्ति के आदर्श एवं सद्गुण नष्ट हो जाते हैं। कुसंग के ज्वर का बुद्धि पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है। व्यक्ति की सोचने समझने की शक्ति क्षीण हो जाती है और वह कुंठित हो जाता है। ऐसे लिख दीजिएगा। इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ देखिए रेखांकित अंश क्या है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैर में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गर्त में गिराती जाएगी। तब देखिए दोस्तों, इसी को थोड़ा चेंज करके लिख देना है रेखांकित अंश की व्याख्या ऐसे कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि अगर कोई युवा बुरी संगति में पड़ जाता है तो यह उसके पैर में बंधी एक चक्की के समान होती है, जो उसे दिन रात बुराई के दलदल में धंसाती जाती है। फिर व्यक्ति चाहकर भी इस दलदल से बाहर नहीं निकल पाता है। ये हो गया रेखांकित अंश की व्याख्या। अब यहाँ पर पढ़ते हैं। रोहतास दुर्ग के प्रकोष्ठ में बैठी हुई युवती ममता सोण के तीक्ष्ण गंभीर प्रवाह को देख रही है। ममता विधवा थी, उसका यौवन सोण के समान उमड़ रहा था। मन में वेदना, मस्तक में आंधी, आंखों में पानी की बरसात लिए वह सुख के कंटक शयन में विकल थी। वह रोहतास दुर्गपति चूड़ामणि की अकेली दुहिता थी, फिर उसके लिए कुछ अभाव होना असंभव था। परंतु वह विधवा थी। हिंदू विधवा संसार में सबसे तुच्छ निराश्रय प्राणी है, तब उसकी विडंबना का कहाँ अंत था। तो देखिए, प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि पाठ का नाम है ममता और लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। तो आप लिख देंगे ऐसे सिंपल, प्रस्तुत गद्यांश ममता नामक कहानी से अवतरित है, जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश पढ़ते हैं कि रोहतास दुर्ग के प्रकोष्ठ में बैठी युवती ममता सोण के तीक्ष्ण गंभीर प्रवाह को देख रही है। ममता विधवा थी, उसका यौवन सोण के समान उमड़ रहा था। तो इसी को चेंज करके हम रेखांकित अंश की व्याख्या कर देंगे। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा कि रोहतास दुर्ग के बरामदे में बैठी युवती ममता सोन नदी के तेज और गंभीर प्रवाह को देख रही थी। ममता एक विधवा युवती थी। ममता का यौवन सोन नदी के समान ही उमड़ रहा था। ममता अपने इस एकाकी जीवन से बहुत दुखी थी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पूरा नंबर मिल जाएगा। तीसरा प्रश्न, दुर्गपति से ममता का क्या संबंध था? तो गद्यांश में ही इसका उत्तर है। देखिए, वह रोहतास दुर्गपति चूड़ामणि की अकेली दुहिता थी। दुहिता मतलब पुत्री। तो यहाँ पर हमने उत्तर लिख दिया कि ममता दुर्गपति चूड़ामणि की पुत्री थी। प्रश्न पूछा दुर्गपति से ममता का क्या संबंध था? उत्तर, ममता दुर्गपति चूड़ामणि की पुत्री थी। अब अन्य गद्यांश है दोस्तों, इसको भी देखिए। चौसा के मुगल पठान युद्ध को बहुत दिन बीत गए। ममता अब सत्तर वर्ष की वृद्धा है। वह अपने झोपड़ी में एक दिन पड़ी थी। शीतकाल का प्रभात था। उसका जीर्ण कंकाल खांसी से गूंज रहा था। ममता की सेवा के लिए गांव की दो तीन स्त्रियां उसे घेर कर बैठी थी, क्योंकि वह आजीवन सबके दुख सुख दुख की सहभागिनी रही। तो अब देखिए, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ व लेखक का नाम लिखिए। तो उत्तर दोस्तों, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम ममता तथा लेखक का नाम जयशंकर प्रसाद है। ये उत्तर हो गया। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो हम रेखांकित अंश को पढ़ते हैं। थोड़ा रुक जाइए, नीचे आ गया है, मिस्टेक हुआ, एक सेकेंड।
हाँ, यहाँ देखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ देखिए है रेखांकित अंश, ये हो गया है। ये प्रश्न था कि उसका जीर्ण कंकाल खांसी से गूंज रहा था। ममता की सेवा के लिए गांव की दो तीन स्त्रियां उसे घेर कर बैठी थी, क्योंकि वह आजीवन सबके दुख सुख की सहभागिनी रही। तो यह रेखांकित अंश है, तो इसकी व्याख्या इस प्रकार करेंगे कि ममता बूढ़ी हो चुकी थी, ममता का शरीर बहुत कमज़ोर पड़ गया था। जब वह खांसती थी तो उसका पूरा कंकाल गूंज रहा था। ममता की देखभाल के लिए दो तीन स्त्रियां उसके पास बैठी थी, क्योंकि ममता भी आजीवन सभी के दुख सुख में साथ रही थी। लेखक ने किसको आजीवन सुख दुख की सहभागिनी कहा है और क्यों? तो इसका उत्तर देखिए, लेखक ने ममता को आजीवन सुख दुख की सहभागिनी कहा है, क्योंकि वह सभी के सुख दुख में हमेशा साथ रहती थी। अब अगला गद्यांश है दोस्तों, भिन्न भिन्न धर्मों के मान धर्मों को मानने वाले भी जो सारी दुनिया के सभी देशों में बसे हुए हैं, यहाँ भी थोड़ी बहुत संख्या में पाए जाते हैं। और जिस तरह यहाँ की बोलियों की गिनती आसान नहीं, उसी तरह यहाँ भिन्न भिन्न धर्मों के संप्रदायों की भी गिनती आसान नहीं है। इन विभिन्नताओं को देखकर अगर अपरिचित आदमी घबराकर कह उठे, यह एक देश नहीं अनेक देशों का समूह है, तो इसमें आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि ऊपर देखने वाले को जो गहराई में नहीं जाता, विभिन्नता देखने में नजर आएगी। तो देखिए, प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का नाम लिखिए। तो समझ गए होंगे दोस्तों कि यह भारतीय संस्कृति से और लेखक राजेंद्र प्रसाद हैं। तो लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का नाम भारतीय भारतीय है, यहाँ मिसप्रिंट है, भारतीय संस्कृति और लेखक का नाम राजेंद्र प्रसाद है। दूसरा प्रश्न कहता है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर हम रेखांकित अंश देखते हैं कि इन विभिन्नताओं को देखकर अगर अपरिचित आदमी घबराकर कह उठे कि यह एक देश नहीं अनेक देशों का समूह है, तो इसमें आश्चर्य की बात नहीं हो होनी चाहिए, क्योंकि ऊपर से देखने वाले को जो गहराई में नहीं जाता, विभिन्नता ही देखने में नजर आएगी। तो आप लिखेंगे कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि भारत अनेकता में एकता का देश है। यहाँ भिन्न भिन्न धर्म, जाति, भाषा, वेशभूषा आदि के लोग निवास करते हैं। अगर कोई अपरिचित आदमी भारत को पहली बार देखेगा तो वह घबरा कर कह पड़ेगा कि यह एक देश नहीं बल्कि कई देशों का समूह है, तो इसमें आश्चर्य नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इतनी विभिन्नताएं किसी एक देश में संभव नहीं हो सकती। अनेकताओं में एकता, यही हमारे भारत की है विशेषता। ऐसे आप लिख देंगे, बिल्कुल गलत नहीं होगा दोस्तों। देखिए, इसका कोई निश्चित उत्तर नहीं होता, आप रेखांकित अंश को पढ़िए, उसी को बस अपने शब्दों में लिख दीजिए, पूरा का पूरा अंक मिलेगा आपको। तीसरा प्रश्न, लेखक ने किसकी गिनती करना आसान नहीं कहा है? तो इसका उत्तर भी देखिए यही है। जिस तरह यहाँ के बोलियों की गिनती आसान नहीं, उसी तरह यहाँ भिन्न भिन्न धर्मों के संप्रदायों की भी गिनती आसान नहीं। तो हम उत्तर लिखेंगे ऐसे, प्रश्न पूछा लेखक ने किसकी गिनती करना आसान नहीं कहा है, तो लेखक ने भारत में बोले जाने वाली बोलियाँ और विभिन्न धर्मों के संप्रदायों की गिनती करना आसान नहीं कहा है। अगला गद्यांश है, ईर्ष्या से बचने का उपाय मानसिक अनुशासन है। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु स्वभाव का है उसे पहले बातों के बारे में, फालतू बातों के बारे में सोचने की आदत छोड़ देनी चाहिए। उसे यह भी पता लगाना चाहिए कि जिस अभाव के कारण वह ईर्ष्यालु बन गया है उसकी पूर्ति का रचनात्मक तरीका क्या है। जिस दिन उसके भीतर यह जिज्ञासा आ जाएगी उसी दिन से वह ईर्ष्या करना कम कर देगा। तो प्रस्तुत गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। तो दोस्तों यहाँ पर मिसप्रिंट है, यहाँ पर देखिए यह पाठ का नाम है ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से। और लेखक कौन है दोस्तों? रामधारी सिंह दिनकर। तो आप लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का नाम ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से और लेखक का नाम राजेंद्र सॉरी रामधारी सिंह दिनकर जी है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, मिसप्रिंट हो गया था। अगला प्रश्न पूछता है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो देखिए रेखांकित अंश क्या है कि उसे यह भी पता लगाना चाहिए कि जिस अभाव के कारण वह ईर्ष्यालु बन गया है उसकी पूर्ति का रचनात्मक तरीका क्या है। जिस दिन उसके भीतर यह जिज्ञासा आ जाएगी उस दिन से वह ईर्ष्या करना कम कर देगा। तो देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या है। प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि ईर्ष्यालु व्यक्ति को सबसे पहले अपने उस अभाव यानी उस कमी के बारे में पता लगाना चाहिए जिसके कारण वह ईर्ष्या करने लगा है। फिर उस अभाव को दूर करने का सही तरीका क्या है जानकर उसे दूर करने का प्रयास करना चाहिए। जिस दिन यह जानने की इच्छा आपके अंदर आ जाएगी उस दिन से आप ईर्ष्या करना कम कर देंगे। ईर्ष्या से बचने के लिए क्या उपाय करना चाहिए? तो देखिए दोस्तों इसका भी उत्तर यहीं पर आपको मिल जाएगा। देखिए ईर्ष्या से बचने का उपाय मानसिक अनुशासन है। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु स्वभाव का है उसे फालतू के बारे फालतू बातों के बारे में सोचना छोड़ देना चाहिए। तो आप इसको लिख सकते हैं, ईर्ष्या से बचने का उपाय मानसिक नियंत्रण है। ईर्ष्यालु व्यक्ति को व्यर्थ बातों के बारे में सोचना छोड़ देना चाहिए।
फिर है अगला गद्यांश, ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु होता है वह बुरे किस्म का निंदक भी होता है। दूसरों की निंदा वह इसलिए करता है कि इस प्रकार दूसरे लोग जनता आँख की आँखों से गिर जाएँगे और जो स्थान रिक्त रहेगा उस स्थान पर मैं अनायास ही बैठा दिया जाऊँगा। तो प्रस्तुत गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। तो दोस्तों जहाँ पर ईर्ष्या की बात आए वह पाठ हो जाता है ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से। तो देखिए प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का नाम ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से तथा लेखक का नाम रामधारी सिंह दिनकर है। फिर दूसरा रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश को देखिए, ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु होता है वह बुरे किस्म का निंदक भी होता है। तो आप इसमें इसका व्याख्या करना है। तो प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि ईर्ष्या का निंदा से बहुत घनिष्ठ संबंध है। ईर्ष्या की बड़ी बेटी निंदा है, इसलिए जहाँ पर इसकी माँ ईर्ष्या रहती है वहाँ बेटी निंदा भी साथ होती है। जो ईर्ष्यालु होता है बुरे किस्म का निंदक भी बन जाता है, दूसरों की निंदा करके रस आनंद प्राप्त करता है। तीसरा प्रश्न दोस्तों, ईर्ष्यालु व्यक्ति दूसरों की निंदा क्या सोचकर करता है? तो यहाँ भी देखिए इसका उत्तर, दूसरों की निंदा वह इसलिए करता है कि इस प्रकार दूसरे लोग जनता आँखों की आँखों से गिर जाएँगे और जो स्थान रिक्त रहेगा उस स्थान पर मैं अनायास ही बैठा दिया जाऊँगा। तो इसका आप लिखेंगे, प्रश्न कह रहा है ईर्ष्यालु व्यक्ति दूसरों की निंदा क्या सोचकर करता है? तो ईर्ष्यालु व्यक्ति दूसरों की निंदा करके उसे समाज में, यहाँ समाज है, ईर्ष्यालु व्यक्ति दूसरों की निंदा करके उसे समाज में नीचा दिखाने का प्रयास करता है और सोचता है कि निंदा करने से उस व्यक्ति की समाज में प्रतिष्ठा कम हो जाएगी और उसकी जगह लोग मेरा प्रतिष्ठा सम्मान करने लगेंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अब है जिंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा है। किस तरह इंसान की खूबियों की कहानी सदियों बाद आने वाले पीढ़ियों तक पहुंचाई जाए, इसके लिए आदमी ने कितने ही उपाय सोचे और किए। उसने चट्टानों पर अपने संदेश खोदे, ताड़ों से ऊँचे धातुओं से चिकने पत्थर के खंभे खड़े किए, तांबे और पीतल के पत्थरों पर अक्षरों के मोती बिखेरे और उसके जीवन मरण की कहानी सदियों के उतार पर सरकती चली आई है, चली आ रही है, जो आज हमारी अमानत विरासत बन गई है। याद आया दोस्तों कौन से पाठ से है? प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का नाम अजंता और लेखक का नाम डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो देखिए रेखांकित अंश क्या है।
कि ज़िंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा है। किस तरह इंसान की खूबियों की कहानी सदियों बाद आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचाई जाए, इसके लिए आदमी ने कितने ही उपाय सोचे और किए। तो इसका आप ऐसे कर देंगे रेखांकित अंश की व्याख्या कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि मनुष्य का जीवन क्षणभंगुर है, मृत्यु निश्चित है। मृत्यु के बाद भी मनुष्य अपनी बातों को आने वाली पीढ़ियों तक पहुँचाने के लिए उसने अनेक उपाय किए हैं। पहाड़ काटकर गुफा बनाया है और गुफाओं के दीवारों पर अपने संदेश खोद डाले हैं। लेखक की दृष्टि से यहाँ एक सेकंड दोस्तों, हाँ, लेखक की दृष्टि से अजंता की गुफाओं के निर्माण का क्या उद्देश्य है? तो लेखक के अनुसार अजंता की गुफाओं का निर्माण इंसानों ने अपनी कहानी को आने वाले पीढ़ियों तक पहुँचाने के लिए किया है। अब है गद्यांश। यह दृश्य है महाभिनिष्क्रमण का। यशोधरा और राहुल निद्रा में खोए, गौतम दृढ़ निश्चय पर धड़कते हिया को संभालते, और यह नंद है अपनी पत्नी सुंदरी का भेजा। द्वार पर आए बिना भिक्षा के लौटे भाई बुद्ध को जो लौटाने आया था और जिसे भिक्षु बन जाना पड़ा था। बार बार वह भागने को होता है, बार बार संघ में लौटा लिया जाता है। उधर फिर वह यशोधरा है बालक राहुल के साथ। बुद्ध आए हैं पर बजाय पति की तरह आने के भिखारी की तरह आए हैं और भिक्षा पात्र दहली में चढ़ा देते हैं। यशोधरा क्या दे जब उसका स्वामी भिखारी बनकर आया है, क्या न दे डाले, पर है ही क्या अब उसके पास उसके मुकुटमणि सिद्धार्थ के खो जाने के बाद। सोना चांदी मणि मणि हीरा मोती तो उस त्यागी जगत्राता के लिए मिट्टी के मोल हैं। तो प्रस्तुत गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। दोस्तों, प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का नाम अजंता और लेखक का नाम भगवत शरण उपाध्याय है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश एक बार पढ़ लेते हैं। उधर फिर वह यशोधरा है बालक राहुल के साथ। बुद्ध आए हैं पर बजाय पति की तरह आने के भिखारी की तरह आए हैं और भिक्षा पात्र देहली में चढ़ा देते हैं। यशोधरा क्या दे जब उसका स्वामी भिखारी बनकर आया है, क्या न दे डाले, पर है ही क्या अब उसके पास उसकी मुकुटमणि सिद्धार्थ के खो जाने के बाद। सोना चांदी मणि मानिक हीरा मोती तो उस त्यागी जत जगत्राता के लिए मिट्टी के मोल हैं।
तो देखिए, रेखांकित अंश यह था, इसका व्याख्या इस प्रकार कि अजंता की दीवारों पर बने गुफा चित्रों का वर्णन करते हुए लेखक कहते हैं कि एक चित्र में यशोधरा अपने पुत्र राहुल के साथ है, भगवान बुद्ध अपने घर आए हैं, लेकिन पति की तरह नहीं, एक भिखारी के रूप में आए हैं और अपना भिक्षा का पात्र दरवाजे पर फैला देते हैं। यशोधरा उसे क्या दे जब उसका पति ही स्वयं भिखारी बनकर आया है। संसार त्यागने वाले बुद्ध के लिए हीरा मोती सोना चांदी किसी का कोई मूल्य नहीं है। तीसरा प्रश्न पूछ रहा है, महाभिनिष्क्रमण क्या है, इसके दृश्य का विस्तृत वर्णन कीजिए। तो दोस्तों, भगवान बुद्ध के गृह त्याग के घटना को ही ऐतिहासिक ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। इसके दृश्य का वर्णन कीजिए। तो यहाँ से आप इसके आगे लिख दीजिएगा। यहाँ से देखिए, यहाँ पर है कि यह दृश्य है महाभिनिष्क्रमण का। यहाँ से लिखेंगे कि यशोधरा और राहुल नींद में खोए हुए हैं, भगवान बुद्ध अपने हृदय को संभालते हुए धीरे से घर से निकल जाते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से आपको अपने भाषा शैली में रेखांकित अंश की व्याख्या कर देना है। यहाँ से नंबर बिल्कुल नहीं कटने वाले हैं क्योंकि पॉजिटिव मार्किंग होते हैं, इसलिए एक भी प्रश्न को मत छोड़िएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।